शुरुआत करते हैं क्लास। हमारी क्लास जो है ये एम पी सेट और UGC NET के साथ साथ उत्तराखंड मेडिकल Social Work के लिए इम्पोर्टेंट है। ये प्रश्न वो हैं जो विगत वर्षों में पूछे गए हैं। पेपर दिसंबर 2006 का है UGC NET का, और यहाँ पे उत्तराखंड के स्टूडेंट, एम पी सेट के स्टूडेंट खासकर ध्यान रखेंगे क्योंकि ये प्रश्न उनमें काफ़ी ज़्यादा रिपीटेड होते हैं। ठीक है, और UGC NET के जो स्टूडेंट हैं इन प्रश्नों के पैटर्न को समझने के साथ साथ उनके कॉन्सेप्ट को भी समझने का प्रयास करें, क्योंकि कॉन्सेप्ट भी इन प्रश्नों से ही बनाए जाते हैं। तो प्रश्न आज का पहला दिसंबर 2006 का क्वेश्चन नंबर 22 कहता है,
सर बीच में आवाज कट जा रही है।
निम्नलिखित में से कौन सा सामाजिक पक्ष समर्थन नहीं है? प्रश्न आपके सामने 22 है। आपको चार ऑप्शन दिया गया है। पहला है सरकार से लॉबी करने का कार्य, बी ऑप्शन है ग्रास रूट संगठन को प्रवृत्त करने का, ऑप्शन सी है संचार माध्यमों के साथ काम करने का, और ऑप्शन डी है कल्याण कार्यक्रमों का आयोजन करने का। जवाब बताइए।
A sir.
A sir. Sir A.
A.
Option A. Sir A.
देखिए बहुत बढ़िया जवाब यहाँ पर आया है। प्रश्न था सामाजिक पक्ष समर्थन। सामाजिक पक्ष समर्थन में अगर मैं बात करूँ, संचार माध्यम के साथ काम करना। देखिए एक बार आप सभी लोग म्यूट हो जाइए, और अगर मेरी वॉइस को लेकर दिक्कत अगर आ रही है तो सभी बच्चों के पास होगी, और अगर सभी बच्चों के पास दिक्कत नहीं है तो इसका मतलब किसी पर्सनल व्यक्ति के पास है तो उन्हीं के पास नेटवर्क इशू है। ठीक है, तो एक बार लेफ्ट करके दोबारा से आप ज्वाइन कर लीजिए ताकि आपके पास मेरी आवाज़ स्पष्ट सुनाई दे। तो संचार के माध्यम से साथ में अगर, अगर हम काम करते हैं तो वो सामाजिक पक्ष समर्थन का पार्ट होता है। कल्याण कार्यक्रमों की बात करूँ तो भी ये पक्ष समर्थन का काम करता है। अब ग्रास रूट संगठन के साथ अगर हम काम करें, कहने का मतलब ये हुआ कि समूह के साथ या संगठन के साथ अगर मैं काम करूँगा तो भी सामाजिक पक्ष समर्थन का काम होता है। लेकिन किसी बच्चे ने यहाँ पर जो ऑप्शन नंबर डी का ए सॉरी जो ए का चुनाव किया है इन्होंने, सरकार से लॉबी करने का कार्य, बेसिकली सामाजिक वकालत के पीछे के विचार जो हैं सामाजिक न्याय से संबंधित होता है, और यह विचार एक पूरे के रूप में समाज के मूल्य को दर्शाता है। ठीक है, तो मेरे कहने का जो तात्पर्य है सरकार से लॉबी, कितने लोग यहाँ पे समझ रहे हैं लॉबी का भाव यानी अर्थ? बताएँ जरा लॉबी का क्या अर्थ होता है? सभा, लॉबी का अर्थ क्या होता है? सभा, यस या नो में बोलिएगा, मेरी आवाज़ अगर जा रही तो।
साथ
हाँ,
जी
सर मैं ऐसा समझ रहा हूँ इसको सरकार के साथ कार्य अ, मतलब का, काम करने का।
हाँ बिल्कुल।
सर मुझे मीटिंग लग रहा है मीटिंग।
अभी अच्छा, लॉबी का आपने मीटिंग को रिप्रेजेंट किया। मीटिंग और सभा बात दोनों एक है मैम, अलग नहीं है, दोनों की बात एक ही है। देखिए लॉबी बेसिकली क्या है, एक प्रकार से ये राजनीतिक लॉबी समूह, क्योंकि सरकार यहाँ पे मेंशन करने के नाते राजनीतिक लॉबी समूह पर हम बात करेंगे यहाँ पर। यह विचार विधायिका के बड़े प्रवेश कक्षों में आया है, जहाँ लोग कानून निर्माताओं को प्रभावित करने की कोशिश करते हैं। तो ऐसे संबंध में हम लॉबी का अर्थ निकालते हैं, लॉबी का अर्थ निकालते हैं। तो लॉबी जो यहाँ पे बताया गया, लोगों का एक समूह जो कानून को प्रभावित करने के लिए सक्रिय रूप से प्रयास करता है। तो सरकार से लॉबी करने का जो कार्य है ये सामाजिक पक्ष समर्थन नहीं है, ये कानून को प्रभावित करने के लिए एक सक्रिय रूप से प्रयास है, लोगों का एक समूह है ये। और यहाँ पे अगर मैं बात करूँ, राजनैतिक और आर्थिक अनुग्रह की भी बात कर सकता है, क्योंकि ऑलरेडी सरकार इसने मेंशन कर रखा है ऐसे शब्दों को। तो बहुत ही इजी है लॉबी का अर्थ, यहाँ पर आपको ध्यान रखना है केवल राजनीतिक परिप्रेक्ष्य में, ठीक है, ना कि सामाजिक पक्ष समर्थन में। और मैंने आपसे कहा है कि जब भी कभी किसी ऑप्शन में राजनीतिक आए उसको आप एलिमेंट कर दीजिए, वो आपका करेक्ट हो जाएगा। ऑप्शन नंबर केवल और केवल पहला सही है यहाँ पर, ठीक है, यही नहीं है। अगला सवाल हमारे सामने है, चार ऑप्शन यहाँ पर दिखाई दे रहे हैं।
सर सर ये जो ग्रास रूट होते हैं इसको मतलब क्या है ये चीजें?
जी सर।
देखिए ग्रास रूट संगठन है, है ना, और
उन्नीस सौ सत्तर।
जमीनी स्तर से।
जी देखिए ग्रास रूट संगठन का जो तात्पर्य होता है मैडम, एक प्रकार से राजनीतिक आर्थिक आंदोलनों के आधार पर उपयोग किया जाता है। तो यह संगठन क्षेत्रीय लेवल पर भी हो सकता है समाज कार्य के पक्ष समर्थन में, क्षेत्रीय, स्थानीय, राष्ट्रीय, अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर, जहाँ पर परिवर्तन की बात करता है। और यह प्रक्रिया ग्रास रूट की सामूहिक क्रिया का यूज करता है। तो जब सामूहिक क्रिया की बात होती है और क्षेत्रीय, स्थानीय, राष्ट्रीय, अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर बात होती है, तो वह पार्ट जमीनी स्तर पर बनता है। तो ग्रास रूट का हिंदी जमीनी स्तर है। तो ये प्रक्रिया बेसिकली सामूहिक क्रिया होती है और सामूहिक क्रिया आपका सामाजिक पक्ष समर्थन में शामिल है, इसलिए बी आपका करेक्ट रहेगा वहाँ पर, है ना।
Okay sir.
हाँ, प्रश्न हमारे सामने 23 मानसिक स्वास्थ्य देखभाल अधिनियम है, तो जवाब क्या होना चाहिए? क्या
उन्नीस सौ सत्तासी सर।
1987।
2017
हाँ, यहाँ आप लोगों ने जो जवाब मुझे दिया है ऑप्शन नंबर बी का चुनाव किया है, बी ऑप्शन आपका करेक्ट रहेगा यहाँ पर 1987। अगर आपसे प्रश्न आ जाए कि मानसिक स्वास्थ्य देखभाल अधिनियम, तब आपका क्या जवाब होना चाहिए? मानसिक स्वास्थ्य देखभाल अधिनियम बताइए।
2017 सर।
सत्रह।
हाँ, यहाँ पर आप ध्यान रखेंगे 2017 करेक्ट जवाब। देखिए, परिवार और समाज के द्वारा इनके साथ किए जाने वाले भेदभाव को दूर करने के लिए सरकार ने मानसिक स्वास्थ्य अधिनियम लागू किया था सन उन्नीस सौ सत्तासी में, ठीक है। और इस कानून ने मानसिक रोगियों के अधिकार, कानूनी सुरक्षा, इलाज सुविधाओं को तय करता था। यही बात को मैं समझाने की कोशिश कर रहा हूँ और यही आपको समझना भी है। और फिर उसके बाद जब प्रक्रियाएँ संचालित हुई तो एक मानसिक स्वास्थ्य देखभाल अधिनियम आया और वो अधिनियम 2017 का था। 2017 का था। 2017 के अधिनियम में अगर मैं आपसे बात करूँ, मानसिक रोगियों के संस्थागतकरण को प्राथमिकता देता था। और एक बात ध्यान रखिएगा, रोगी को कोई अधिकार नहीं देता था यहाँ पर इस अधिनियम में। तो मेरे कहने का जो मतलब है कि मानसिक बीमारी को सोच, मनोदशा, धारणा, स्मृति का पर्याप्त विकार के रूप में परिभाषित किया गया और ये मानसिक स्वास्थ्य देखभाल अधिनियम में। इसमें निर्णय, वास्तविकता, जीवन की सामान्य मांग को पूरा करने के लिए व्यवहार को पहचानने की क्षमता, खराब ड्रग्स के दुरुपयोग से जुड़ी मानसिक स्थितियाँ जो बाधित होती हैं उनके बारे में पूरी डिटेल निकालने के लिए और साथ ही साथ मरीजों को पुनर्वास जो सेवाएँ हैं वो प्रोवाइड करा के उन्हें समाज की मुख्य धारा से जोड़ना मानसिक स्वास्थ्य देखभाल अधिनियम का पार्ट बना है ना। तो मैं आपसे कहूँगा कि इस तथ्य को आप ज़रूर ध्यान रखेंगे और मानसिक स्वास्थ्य देखभाल अधिनियम के परिप्रेक्ष्य में, क्योंकि यहाँ से भी एग्ज़ाम में प्रश्न जो है हमसे पूछे जाते हैं। वैश्विक लेवल पर अगर मैं आपसे बात करूँ, मानसिक स्वास्थ्य को लेकर पहल की गई थी। एक विश्व मानसिक स्वास्थ्य दिवस है, एक विश्व मानसिक स्वास्थ्य दिवस है, यह आप ध्यान रखेंगे सभी लोग। और विश्व मानसिक स्वास्थ्य दिवस 10 अक्टूबर को मनाया जाता है। अभी मैंने हाल ही में आप लोगों ने एक प्रश्न पूछा था जिसमें से आप सब लोगों ने कहा था कि ऑप्शन पे थोड़ा सा चर्चा करें, तो मैंने जिक्र भी किया था आप लोगों से। 10 अक्टूबर को मनाया जाता है, है ना। और ख़ासकर अगर मैं बात करूं तो ये जो मानसिक स्वास्थ्य की स्थिति है, यहाँ 10 से 19 वर्ष के आयु वर्ग में 7 में से एक मानसिक स्थिति के व्यक्ति जो होते हैं वो पीड़ित होते हैं, ऐसा बताया गया था।
ठीक है, ऐसा बताया गया था मानसिक स्वास्थ्य देखभाल अधिनियम के तहत में। दूसरी बात आपको ध्यान रखना है डब्ल्यू एच ओ के व्यापक कार्य योजना को लेकर। मानसिक स्वास्थ्य एटलस का नाम सुना है? मानसिक स्वास्थ्य एटलस एक नया नाम आप देख रहे हैं जो हम लोगों से पेपर में पूछा जा सकता है। सीबीआई के बारे में आपने सुना होगा, सीबीआई केंद्रीय अन्वेषण bureau, central bureau of investigations कहते हैं हम लोग। हाँ, ये भूमिका भी यहाँ पर निभाता है। और एक बात ध्यान रखिएगा, यहाँ मैं बात कर रहा हूँ आप लोगों से, महा जो वैश्विक महामारी कोविड नाइन्टीन है, इसके दौरान इस समस्या में तीव्र वृद्धि देखने को मिली थी। पेपर में सवाल हमें देखने को मिला है कई बार कि अल्प ह्रास हुआ है या तीव्र ह्रास हुआ है, उस परिप्रेक्ष्य में अगर जब कोविड नाइन्टीन को लेकर प्रश्न बनाएगा तो समस्या में तीव्र वृद्धि देखने को लेकर कोविड नाइन्टीन को लेकर आप सभी लोग वहाँ पर ऑप्शन का चुनाव करिएगा। ठीक है, इस चीज़ को आप खासकर ध्यान रखेंगे। एक नाम आपने सुना होगा लैसेंट। लैसेंट जो है भारत में मानसिक स्वास्थ्य स्थिति की रिपोर्ट देती है, ये बात आप अवश्य ध्यान रखेंगे लैसेंट के बारे में। चलिए अब हम आगे बात करते हैं और अगला सवाल लेते हैं। अगला सवाल हमारे सामने है कि दी जो है इक्वल रेमुनरेशंस एक्ट 1976, इंपॉर्टेंट सवाल, निम्नलिखित में से किसका प्रावधान है इसके अंतर्गत बताएँ। The equal remunerations act 1976।
समान प्रकृति के समान कार्य।
B sir.
Option A. ए होगा सर।
ओके, आप सभी लोगों ने, अगर मैं आपसे बात करूँ तो आप सबको कहीं ना कहीं ये जो शब्द है याद आ रहा होगा, समान पारिश्रमिक अधिनियम। समान पारिश्रमिक अधिनियम 1976 के अंतर्गत आपसे बात किया जा रहा है।
ए ए ऑप्शन आएगा सर।
इस अधिनियम का केवल इतना उद्देश्य है, आप इसको ध्यान रखिएगा, पेपर में आता है, रोजगार की प्रकृति के आधार पर पुरुषों और महिलाओं के लिए समान वेतन प्रदान करे और रोजगार में अवसर की समानता प्रदान करे, रोजगार से संबंधित भेदभाव के खिलाफ व्यक्तियों की रक्षा करे और यह सुनिश्चित करे कि किसी भी किसी व्यक्ति को केवल इस आधार पर गलत तरीके से काम से बर्खास्त नहीं किया जा सकता, मतलब कोई पर्टिकुलर एक पॉइंट देकर। तो इस प्रश्न में अगर मैं आपसे बात करूँ तो जो ऑप्शन नंबर पहला आपको दिखाई दे रहा है समान प्रकृति के समान कार्य के लिए समान वेतन, क्या मैं इस ऑप्शन को लगाना उचित समझूं? बताइए। या Option D,
जी sir. जी sir.
Option A correct रहेगा? बिल्कुल। यहाँ हाँ, यहाँ केवल और केवल जो ऑप्शन नंबर ए है, यह ऑप्शन पहला आपका करेक्ट माना जाएगा और यही सही है, यही करेक्ट है। आपको बता दूँ, इसमें एक बात ध्यान रखिएगा, धारा 24 और 25, दो धारा, धारा 24 और 25 के तहत बीमार व्यक्ति के सर्वश्रेष्ठ हितों को प्रतिनिधित्व करता है, ये धारा 24 और 25, ठीक है। दर और मजदूरी सामान के परिप्रेक्ष्य में बात करता है, ये भी आप ध्यान रखेंगे। आपका सामान परिश्रमिक अधिनियम 1976, ऑप्शन पहला करेक्ट रहेगा। क्वेश्चन नंबर देखेंगे 25। मैंने आप लोगों को पहले भी इसके चरणों पर व्याख्या कर चुका हूँ पीएचडी कैक करके, और सामाजिक शोध में आपको चरण बताने हैं, जरा आप लोग यहाँ पर चरण बताएँ। पहले नंबर पे मैं किसको लिखूं?
सर समस्या निरूपण सी।
सी, ओके।
समस्या निरूपण।
दूसरे नंबर पे मैं किसको रखूं?
परिकल्पना।
आंकड़े
परिकल्पना। परिकल्पना गलत है, दूसरे नंबर पे डी को रखो उद्देश्य, दूसरे पर उद्देश्य।
आंकड़े का परिचय विश्लेषण। उद्देश्य। उद्देश्य।
तीसरे पे आप रखिए परिकल्पना, हाँ, और
आंकड़ा संग्रह।
जी सर।
चौथे पे आप रखें आंकड़ा को संग्रह करना, आंकड़े को लेना, आंकड़े को लेना, और फिर उसके बाद आंकड़े को विश्लेषण करना यानी ई, और उसके बाद आपका एफ।
संग्रह। विश्लेषण। विश्लेषण ई।
तो पहले ध्यान रखें C D B A C E, तो आप ऑप्शन में ढूंढिए सी डी बी कहाँ पर है, सी बी डी कहाँ पर है, जो कि ऑप्शन नंबर डी में है, है ना, ऑप्शन नंबर डी में है। यह ऑप्शन आपका करेक्ट हो जाएगा, इसलिए आपका इस प्रश्न का जवाब ऑप्शन नंबर डी ही माना जाएगा। पीएचडी कैक के बारे में मैंने पहले भी बता रखा है, आप सबको याद होना चाहिए। जरा एक बार मुझे स्पष्टीकरण करें PhD
Sir problem hypothesis
CAG. hmm,
data analysis data
design.
design, हाँ हाँ, generalisation,
collection एनालिसिस generalisation and last reporting R.
Last reporting, बिल्कुल सही जवाब। इस तरीके से आपको ये जो है याद रखने हैं जी।
हम्म।
चलिए एक और सवाल आप देख के मुझे बताएँ सभी लोग कि इसका सही जवाब क्या होना चाहिए। प्रश्न आपके सामने दिख रहा होगा कि निम्नलिखित में से मध्यमान मीन, माध्यिका मीडियन, बहुलक मोड का मान बराबर होता है तो किस परिप्रेक्ष्य पर होता है? सामान्य वितरण पर, एक तिरछे पर, द्विपद पर या एक असामान्य वितरण पर?
A sir.
ये आपको जवाब देना है।
C D sir. द्विपद वितरण।
ए सर।
एक असामान्य वितरण।
यहाँ आप सभी लोगों ने
A sir.
एक
ऑप्शन
अलग अलग तरीके से जवाब, ओके, सोच विचार के जवाब दीजिए।
असामान्य
मैं कहाँ की बात आप लोगों से कर रहा हूँ। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी सिक्स हमारे सामने है और मैं बात कर रहा हूँ एनपीसी।
ऑप्शन ए सर।
जी
सर बी आएगा।
एक असामान्य वितरण असामान्य वितरण।
असामान्य वितरण में होगा, सामान्य नहीं, असामान्य वितरण, डी, ऑप्शन डी।
ओके, यहाँ आप सभी लोगों ने ऑप्शन नंबर डी का चुनाव किया है। हाँ बताइए जगदीश जी, आपका क्या विचार यहाँ पे होना चाहिए?
सर मैं पहला बता रहा हूँ सर।
आप पहला बता रहे हैं। देखिए मैं आप लोगों को स्पष्ट कर दूँ, जब हम असामान्य वितरण की बात करता हैं, करते हैं तो कुछ इस तरीके से हम लोग बनाते हैं एनपीसी, है ना, इस तरीके से बनता है। जैसे कि आप लोग को बता दूँ, एक तरफ झुकाव होता है इसका इस तरीके से, या तो फिर एनपीसी कुछ इस तरीके से बनती है, एक तरफ झुकाव होता है। लेकिन प्रश्न कह रहा है कि बराबर हो, तो मैं आपसे कह रहा हूं कि इस तरीके से बनाया गया है एनपीसी और इसी पर ही बराबर है मीन, मीडियन, मोड। तो यह प्रक्रिया क्या सामान्य वितरण के रूप में नहीं आएगी? आप एक बार स्पष्टीकरण करें।
जी आएगी।
जी आएगी सर।
सामान्य वितरण की विशेषता ही मैडम ये है, अगर आपको लिखना है तो लिख लीजिए। सामान्य वितरण की विशेषता ही यही है कि माध्य, माध्यिका और बहुलक का मान समान होता है, क्योंकि एनपीसी, क्योंकि सामान्य वितरण सममित होता है, यानी क्योंकि एनपीसी होता है। और एनपीसी पर आप ध्यान रखेंगे सभी लोग, यह सामान्य वितरण होगा। ऑप्शन केवल और केवल पहला करेक्ट होगा, केवल और केवल। लेकिन एक बात आप और ध्यान से सुनिए, यहीं पर एक और चीज़ मैं बताना चाहूँगा, इंपॉर्टेंट के रूप में नो, नोट करिएगा। यदि मैं यहाँ पे नोट कर रहा हूँ, यदि ध्यान रखिएगा, यदि माध्य, ये मैंने माध्य लिखा है, ठीक है, यदि माध्य, ठीक है, ध्यान रखिएगा साइन का भी, ग्रेटर देन का, माध्यिका, माध्यिका ठीक है, बहुलक, इसी तरीके से आप अपने कॉपी पर मेंशन करिएगा, बहुलक है, तब बताइए वितरण क्या होगा, तब बताइए वितरण है, तब बताइए वितरण है। ये प्रश्न अगर हो गया है तब अब इसके आंसर भी लिखने का आप सभी लोग प्रयास करें, ठीक है। देखिए अब देखिए,
यहाँ यहाँ असामान्य आएगा। सामान्य।
नहीं, यहाँ पे आपको बता दूं मैं, आपको नोट करना है दाएं विषमता, दाएं विषमता आएगा, नोट करिएगा नीचे दाएं विषमता। अब ये दाएं विषमता और बाएं विषमता क्या होता है, ऋणात्मक विषमता क्या होता है, सामान्य तो मैंने बता दिया आपको, इनके बारे में समझने का प्रयास करें थोड़ा सा बस। अब देखिएगा ये जो गणना होती है ना, वो धनात्मक विषमता और दाएं विषमता है ना के दौरान हमें देखने को मिलता है। जैसे आपने स्विकनेस का नाम सुना होगा, वही विषमता होता है, स्विकनेस का मतलब विषमता होता है। मैंने एक यहाँ पर ध्यान दीजिएगा, निगेटिव स्विकनेस के बारे में बता रहा हूँ, बता रहा हूँ आपको, और कुछ वो इस तरीके से बनाया जाता है। ये निगेटिव है, ये निगेटिव जो है स्विकनेस है, जिसको नकारात्मक विषमता कहते हैं। अब यहाँ पर थोड़ा सा ध्यान दीजिएगा आप सभी लोग, मैंने कुछ इस तरीके का पार्ट आप लोगों को बनाया है और ये आपका जो पार्ट यहाँ पे दिखाई दे रहा है ये पॉजिटिव स्विकनेस है। अब ध्यान दीजिए, पॉजिटिव वाले में आपको जब दाएं से चलेंगे तो ये आपका मीन होगा और फिर उसके बाद आपका मीडियन होगा और फिर उसके बाद आपका मोड होगा, ठीक है। इधर अगर मैं बात करूं, सेंटर पे आपका मोड होगा नेगेटिव सीक्वेंस में, उसके बाद अगर बाएं की तरफ चलेंगे तो उसके बाद आपका मीन मीडियन आएगा, मोड के बाद मीडियन आएगा और मीडियन के बाद आपका मोड आएगा। ये आपका आता है निगेटिव सीक्वेंस में, है ना। कार्ल पियर्सन ने जब इस तरीके की शब्दों के बारे में यूज किया, कहा कि यदि माध्य माध्यिका बहुलक एक दूसरे से जैसे कम के रूप में दर्शा रहे होते हैं तो ऐसे परिप्रेक्ष्य में दाएं विषमता को रिप्रेजेंट किया जाता है, दाएं विषमता को रिप्रेजेंट किया जाता है, है ना। और यह करेक्ट जवाब यहाँ पर होगा दाएं विषमता। जो मैंने क्वेश्चन लिखा था उसका सही जवाब दाएं विषमता, जो ऑप्शन में इधर, इधर बनाया था मैंने पॉजिटिव वाला, ये आपका करेक्ट रहेगा, पॉजिटिव वाला, ठीक है।
याद रखिएगा।
यहाँ ऑलवेज माध्य रहेगा वो सबसे बड़ा रहेगा मतलब ग्रेटर देन का साइन माध्य की तरफ है तो
हाँ देखिए यहाँ बड़े की बात हो रही थी तो बड़ा आपका मीन है ना, फिर अगर हम बात करेंगे तो फिर उसके बाद मो मीडियन, फिर मोड, इस परिप्रेक्ष्य में आया पॉजिटिव,
जी सर।
ठीक है, नेगेटिव में मोड मीडियन मीन आया। तो ये आपको ध्यान रखना पड़ेगा, थोड़ा सा हमारे लिए ये इम्पोर्टेंट है, है ना। अगला सवाल हमारे सामने, और क्वेश्चन इसका answer sir option number A correct होगा।
सर इसका आंसर क्या होगा सर?
यहाँ पर आप ए को जवाब लगाइएगा।
सर सर प्रीवियस ईयर के मैंने आपके क्वेश्चन पेपर लगाया उसमें असामान्य वितरण आंसर दिए सर आपने।
हम्म। नहीं, वहाँ पर बराबर नहीं होगा फिर।
नहीं सर यही क्वेश्चन है सर मैं लगा चुका हूँ
अच्छा अच्छा अच्छा, फिर हो सकता है हो गया हो, तो आप इसको करेक्ट कर लीजिए।
ये लग ये लगाया हूँ सर मैंने।
हाँ आप इसको करेक्ट कर लीजिए। फिर असामान्य वितरण की बजाय आप सामान्य वितरण में रखिए सर, ठीक है, इसको करेक्ट कर लीजिए, हो सकता हो गया हो, ठीक है, हो गया हो।
जी सर।
हम्म। चलिए अगला सवाल देखिए जरा एक बार और, क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी सेवन है और प्रश्न कहता है निम्नलिखित में से कौन सा एक शोध अभिकल्प नहीं है, यह आपको बताना है। कौन सा शोध अभिकल्प नहीं है? तो जो सामाजिक सर्वे है, जिसको हम लोग सर्वेक्षण कहते हैं, सोशल सर्वे, यह ऑप्शन आपका करेक्ट है, क्योंकि शोध अभिकल्प में आपका गन्वेषणात्मक रिसर्च भी शामिल रहेगा और इसमें आपका एक्सपेरिमेंटल यानी प्रयोगात्मक भी रहेगा, डिस्क्रिप्टिव यानी विवरणात्मक भी रहेगा, ठीक है। केवल और केवल ऑप्शन जो डी यहाँ पर दिया गया है ये आपका नहीं रहेगा, इस चीज़ को आप लोग खासकर ध्यान रखेंगे, ठीक है, ये आपका नहीं रहेगा। तो किसी भी समस्या के बारे में कार्य कारण संबंधों का पूर्वानुमान लगा लेना ही अभिकल्पना होता है। अभिकल्पना एक ऐसा कार्यकारी तर्कवाक्य है जो कल्पनात्मक धारणा अथवा पूर्वानुमान होता है। और आपको मैं बता दूँ, गुड्डे हार्ट ने परिकल्पना को तीन भागों में बताया। कहा कि एक होता है अनुभाविक एकरूपता के रूप में, दूसरा उन्होंने कहा कि आदर्श प्रारूप के रूप में, तीसरा उन्होंने कहा कि विश्लेषणात्मक वेरिएबल के रूप में। तीन टाइप में होता है। और एक कथन भी दिया था गुड्डेनहार्ट ने रिसर्च के हाइपोथेसिस में, सॉरी सैंपलिंग में, कहा था कि समग्र सैंपलिंग का एक लघुत्तर भाग ही निदर्शन कहलाता है, प्रतिदर्श या प्रतिचयन कहलाता है। और यह परिभाषा गुड्डेनहार्ट की ही रही थी, जो कि काफ़ी चर्चित में रही है Social Work में। बात करते हैं क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी एट की।
वो पॉइंट एक बार रिवाइज कीजिए ना।
सर फिर से।
बोल दीजिए सर, लिख रहा हूँ सर मैं।
ओके, अ, क्या बोलना है मुझे आप बताएं।
सर गुड हार्ट के बारे में
गुड हंट जो एक लाइन में परिभाषा सर।
परिभाषा, समग्र प्रतिदर्श का, समग्र प्रतिदर्श का एक लघुत्तर भाग, एक लघुत्तर भाग, ठीक है, समग्र प्रतिदर्श का एक लघुत्तर भाग क्या कहलाता है?
यस सर।
प्रतिदर्श का।
प्रतिदर्श कला
हाँ बस, समग्र लघुत्तर भाग, अ, समग्र प्रतिदर्श का, ठीक है, समग्र प्रतिदर्श का एक लघुत्तर भाग निदर्शन कहलाता है। बात वही है, ठीक है, ध्यान रखेंगे।
सर तीनों पॉइंट और बोलिएगा।
अरे भाई कितनी बार बोलूं,
सर वो तीन पॉइंट, तीन पॉइंट सर
कौन सा तीन पॉइंट? अच्छा टाइप,
जो बताए थे गुड
ओके, एक अनुभाविक होता है, दूसरा आदर्श प्रारूप होता है, तीसरा विश्लेषणात्मक वेरिएबल होता है। ठीक है,
ओके सर.
चलिए आगे बढ़ें फिर। अब क्वेश्चन नंबर 28 देखिए, 28 आपसे कहता है, बहुत अच्छा सवाल है, जिस आबादी के नमूना, नमूना का मतलब सैंपल, सैंपल का मतलब प्रतिदर्श, जिस आबादी से नमूना चुना गया हो उस आबादी के अभिलक्षण को परिशुद्ध के रूप में प्रतिबिंबित करने वाली सैंपलिंग की योजना को क्या कहेंगे?
जी सर।
चार ऑप्शन आपके सामने।
Option B.
Random sampling sir.
Question number आपके सामने 28 है।
Option A sir.
Option A का आप लोगों ने चुनाव किया है।
B. Stratified.
B sir.
हाँ, यहाँ सही किसी बच्चे ने जवाब दिया अभी अभी कि जो स्ट्रेटिफाइड रैंडम सैंपलिंग होता है ये आपका करेक्ट जवाब होगा। बेसिकली जो स्ट्रेटिफाइड रैंडम सैंपलिंग होता है वो can be an important part of the process in creating a representative sample. कहने का जो भाव है मेरा, ये रिप्रेजेंट करता है कि जिस आबादी के नमूना या उस आबादी के अभिलक्षण जो परिशुद्धता के रूप में प्रतिबिंबित होता है उसी को हम लोग स्तरीकरण नमूना के नाम पे जानते हैं, स्तरीकरण नमूना के नाम से जानते हैं।
इस चीज़ को आप लोग खासकर ध्यान रखेंगे। मैं आपको थोड़ा-थोड़ा यहाँ पर जिक्र भी करना चाहूँगा। जो स्नोबॉल सैंपलिंग होता है, ध्यान दीजिएगा आप सभी लोग, ये आंकड़े एकत्र किए जाते हैं इसमें और प्रश्नावली बनाकर किसी क्रियाविधि को हम लोग करते हैं स्नोबॉल। मैंने आपको पहले ही बता रखा है, कोई बच्चा अगर मान लीजिए डेटा लेना चाहता है तो वो दो लोगों को डेटा देता है, उसके बाद वो दो लोगों को और देता है, एक व्यक्ति उसमें से दो लोगों को और देता है। जब तक डेटा उसको पर्याप्त ना मिल जाए तब तक स्नोबॉल सैंपलिंग चलती रहती है। ये बात आप ध्यान रखेंगे। और जब हम बात करते हैं एक्सीडेंटल सैंपलिंग के बारे में, तो एक्सीडेंटल सैंपलिंग वो होता है जिसको हम आकस्मिक बोलते हैं, आकस्मिक नमूनाकरण कहते हैं हम लोग इसको। और इसका मतलब ये होता है कि बिना किसी योजना के चयन करते या आसानी से कोई व्यक्ति मिल जाए आपको, आप उसी समय जानकारी प्राप्त कर लीजिए तो वह आकस्मिक प्रतिदर्श हो जाएगा। ऐसे में टीवी रिपोर्टर यही एक्सीडेंटल सैंपलिंग को ही बेसिकली फॉलो करते हैं। एक कन्वेंशन सैंपलिंग होता है, नाम से स्पष्ट है, सुविधाजनक। आप ऐसे विद्यालय या क्षेत्र का चुनाव करते हैं जो आप जानते हैं। जैसे जो व्यक्ति मराठी जानता है वो उसी विद्यालय का चुनाव करेगा जहाँ पर मराठी लैंग्वेज यानी भाषा का प्रयोग हो रहा होता है, तो वो कन्वेंशियल होता है। यहाँ पे ये प्रोबेबिलिटी सैंपलिंग की प्रश्न है, प्रोबेबिलिटी सैंपलिंग का पार्ट, इसलिए ऑप्शन नंबर आपका बी करेक्ट होगा। प्रोबेबिलिटी में सैंपल रैंडम होता है, एक, एक स्तरीकृत होता है, एक सामान्य रह, सामान्य उद्देश्य रहित होता है, एक गुच्छ जिसको क्लस्टर कहते हो आप, वो होता है। ये चार टाइप बेसिकली प्रोबेबिलिटी में देखा जाता है। अगर हम बात करें नॉन प्रोबेबिलिटी में तो एक्सीडेंटल एक होता है, एक कोटा होता है, एक सौउद्देश्य होता है, ठीक है, और एक्सीडेंटल भी होता है, ठीक है, कन्वेंशियल भी होता है, ठीक है, कई होते हैं। इन सब पर मैं बातचीत करूंगा जब रिसर्च का टॉपिक आप लोगों से करवाऊंगा तब, ठीक है। फिलहाल इतनी चीज़ें यहाँ पर ध्यान में रखिएगा आप लोग। बात करेंगे क्वेश्चन नंबर 29 के बारे में। भारत में मानसिक स्वास्थ्य नीति को किस वर्ष अपनाया गया, ये सवाल आपके सामने है।
1987।
एट्टी टू में सर।
नाइन।
उन्नीस सौ बयासी में सर।
नब्बे।
जवाब आप सबके 92 भी आ रहे हैं, और नब्बे भी आ रहा है।
एटी टू में सर ये आप
नहीं सर 82 में सर उन्नीस सौ बयासी सर।
बिल्कुल। बात है अगस्त उन्नीस सौ बयासी की, A U G S T अगस्त खुला गया 1982 की बात, सन 19 अगस्त 1982 की है। उस समय मानसिक स्वास्थ्य नीति पर अगर मैं बात करूँ आप लोगों से, या वहाँ जिक्र किया गया, तो बताया गया कि मानसिक स्वास्थ्य देखभाल कार्यक्रम के बारे में, मानसिक स्वास्थ्य देखभाल के कार्यक्रम के बारे में। इसलिए आप इस तथ्य को ज़रूर ध्यान में रखेंगे आप सभी लोग, ठीक है, काफ़ी इंपॉर्टेंट है। और भारत को पहली मानसिक स्वास्थ्य नीति मिली भी थी इसी समय। आपको बता दूँ कि मानसिक स्वास्थ्य देखभाल तक सार्वभौमिक पहुँच प्रदान करना, खासकर गरीबी में रहने वाले लोगों के लिए, ठीक है, गरीबी में रहने वाले लोगों के लिए ये नीति उनके लिए बनाई गई थी। मानसिक स्वास्थ्य, ठीक है, याद रखिएगा, मानसिक स्वास्थ्य के क्षेत्र में नेतृत्व को मजबूत करना
सर फिर 1987 में क्या था?
मानसिक स्वास्थ्य देखभाल अधिनियम था,
अधिनियम था। देखभाल अधिनियम नहीं अधिनियम।
हाँ सर देखभाल तो 2017 में है।
सॉरी अधिनियम था, मानसिक स्वास्थ्य अधिनियम था, देखभाल अधिनियम 2017 था, है ना।
जी सर।
हाँ, यहाँ सही जवाब जो जाएगा ऑप्शन नंबर आपका बी वाला करेक्ट हो जाएगा, सॉरी सी वाला आपका करेक्ट हो जाएगा। 1980 में मानसिक स्वास्थ्य प्रणाली अधिनियम थी, 80 में। 1990 में, 1990 में दिव्यांगता समायोजित जीवन वर्ष के रूप में इसको जाना गया था 1990 को, और मानसिक स्वास्थ्य अधिनियम 1987 था। और 1982 अगस्त की बात है तो ये मानसिक स्वास्थ्य नीति थी, ठीक है, याद रखिए।
सर अस्सी में क्या बोला? मानसिक स्वास्थ्य प्रणाली
सर 1980 में क्या बोला सर?
मानसिक स्वास्थ्य प्रणाली अधिनियम,
और नब्बे में सर?
दिव्यांगता समायोजित जीवन वर्ष, उसी के बाद तो R P W D act आया था, sorry P W D act आया था।
sir 1980 अस्सी सर।
अस्सी बताया तो सर, अस्सी तो बता दिया आपको, अस्सी ही बताया है आपको मानसिक स्वास्थ्य प्रणाली अधिनियम।
उन्नीस सौ नब्बे दिव्यांगता समायोजित।
हाँ, मानसिक स्वास्थ्य प्रणाली अधिनियम, क्लियर हुआ?
हाँ सर इसका पूरा नाम बता दीजिए दिव्यांगता समायोजित उन्नीस सौ नब्बे वाला।
दिव्य दिव्यांग समायोजित जीवन वर्ष के रूप में 1990 में, उसके बाद उन्नीस सौ पचास, उन्नीस सौ पंचानवे में पीडब्ल्यूडी आया था, पर्सन विद डिसेबिलिटी एक्ट, ठीक है।
बताइए।
जी सर आगे।
हम्म। और याद रखिएगा, ये जो 1980 की बात मैं बता रहा हूँ आप लोगों से, ये पूरे यूएसए की बात मैं कर रहा हूँ, संयुक्त राज्य अमेरिका में मानसिक स्वास्थ्य सेवाओं के प्रावधान में सुधार करना और मानसिक स्वास्थ्य को बढ़ावा देने के लिए था ये। ठीक है, ये वहाँ की बात है, इंडिया की नहीं, ये बात ध्यान रखेंगे इसके परिप्रेक्ष्य में। ठीक है, पता चले आप इंडिया के परिप्रेक्ष्य में सोच रहे हो। आगे बढ़ते हैं और अगला सवाल लेते हैं। कहता है कि juvenile justice care and protection act किस वर्ष पारित हुआ, ये आपको बताना है।
दो हजार में सर। दो हजार में सर।
ठीक है, ऑप्शन आपका डी करेक्ट होगा यहाँ पे। देखिए आप सबको भली भांति तरीके से मालूम है, है ना, juvenile justice care and protection act basically अगर हम बात करते हैं, अब अगर पेपर में हमसे पूछा जाएगा तो आप लोग 2015 लगा के आइएगा, 2015 लगा के आइएगा। ये पेपर 2006 का था, तो उस समय
सर अगर दो हजार भी ऑप्शन दिया होगा तो?
2000 कैसे देगा?
सर दो हजार और नाइनटीन नाइनटी एट भी दे रहा था बुक में और कहीं दो हजार पंद्रह।
अरे भाई पहले बात तो सुनो, बात सुनो, बात सुनो, बात सुन लीजिए प्रश्न के बाद, उसके बाद आपको अंत में जो डाउट होते हैं वो पूछा करें आप, है ना। अभी तो शुरुआत ही तो कर रहा था मैं। मैं आपसे कह रहा हूँ कि मेरी बात को ध्यान से सुनिए कि किशोर न्याय बच्चों की देखभाल संरक्षण अधिनियम, ये पेपर 2006 का है। तो यहाँ आप जवाब लोग, आप लोग लगाएंगे juvenile justice care and protection act को लेकर 2000 ही। लेकिन अब आपको अगर पेपर में प्रश्न आएगा 2023 में तो आप लोग लगाएंगे 2015। लेकिन यहाँ एक बात और ध्यान रखिएगा आप सभी लोग, किशोर न्याय बच्चों को देखभाल और संरक्षण अधिनियम को लेकर 2015 में किशोर कोई भी बच्चा जिसने 18 वर्ष की आयु प्राप्त नहीं की हो, इसी के परिप्रेक्ष्य में हाल ही में 2021 की बात मैं बता रहा हूं, भारत की संसद के द्वारा किशोर न्याय बच्चों की देखभाल और संरक्षण संशोधन अधिनियम 2021 में गोद लेने से संबंधित कुछ बदलावों के साथ पारित किया था।